लेबर कॉंटेक्टर का काम करके कैसे आप लाखों रुपे कमा सकते हैं। शजनों, बड़े बड़े सहरों में लंबे प्रुजक्ट चलते रहते हैं और उनके लिए लेबर की जरूर परती है। गहरों में शाप सपाई के लिए खोली दिपावली लेबर की जरूरत पड़ती है अन्में सब में लेबर की जरूरती है और इन लेबर की जरूरत पूरी करने के लिए लेबर कांटेक्टर हुआ करते हैं यदि आप भी ये बिजनेश करना चाहते हैं तो बिना पैसा लगाए आप आराम से अच्छा पैसा कमा सकते हैं शजनों बड़े बड़े शहरों में चोराहे पर लेबर चोराया बोला करते हैं उसको वहाँ लेबर रती हैं वो सुबह आठ बजे के आसपास वहाँ आजिर हो जाते हैं और पंदरेट बीस मिन रादी गंटे में जो भी लेबर ठेकेदार हैं अपनी डिबांड के अनुशार उन्हें पर लेबर के इसाब से ले जाते हैं और आगे उनका कॉंटेक्ट होता है कि इतने लेबर में आपको प्रती दिन दे दूँगा उस इसाब से वो अपनी रेटें ते करते हैं जहां उनको लेबर सप्लाई करना है वहां उनकी रेटें निश्चित होती हैं और जहां से वो लेबर लाते हैं वहां प्रती दिन के इसाब से पर डे रेट ते करते हैं उसमें पांस-दस रुपया का फरक रखते हैं वो और वो पांस-दस रुपया का फरक उनके लिए एक क प्रति दिन का कमा करके लाखों रुपय मेहना पचास जार रुपय मेहना साथ जार रुपय मेहना आराम से कमा लेते हैं सजनों काम बड़ा कोई नहीं होता आदमी बड़ा कोई नहीं होता काम करने वाड़ा और काम करवाने वाड़ा बड़ा होता है और उसके लिए लेबर एक जरिया होता है अपना मार्जिन वो लोग सुरक्षित रखते हैं निश्चित रूप से इतना रुपया उनको मिलना चाहे तो वो पर लेबर के हिसाब से अपनी रेट तै करके मार्जिन सुरक्षित रखते हैं और बड़े सहरों में इनकी खूब डिमांड रहती है स्कूल कोलेजों में भी गार्डन की साफ सफाई करने के लिए बगीचों की साफ सफाई करने के लिए सामाने गरहों में भी इनकी जरूरत रहती है दार्मिक एस्तलों पर भी बड़े आईजन होते हैं वहां भी लेबर की बहुत जरूरत रहती है इदर उदर के छोटे मोटे बहुत से काम होते हैं जिनमें वो अपने लेबर को सप्लाई करते रहते हैं आप भी यदि ये बिजनेस करना चाहते हैं और सबसे बड़िया इसमें ये रहेगा कि आप यदि लेबर बड़े लेबर की सप्लाई करते हैं ज्यादा लेबर की सप्लाई करते हैं तो आप लेबर लाइसन्स ले ले में तो ज्यादा बड़िया रहेगा गवर्मेंट के सरकारी नियम को अनुसार काम करेंगे तो और ज़्यादा बढ़िया रहेगा मेरी चैनल एसन जर्मा मोटिवेशनल स्पीकर यूटूब पे जाईए सर्च कीजिए सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आता है लाइक और शेर जरूर कीजिए नमस्कार